Hello students, welcome back to this channel Dinesh sir. इस वीडियो में हम बात करेंगे सारी जो यूनिवर्सिटीज़ है महाराष्ट्र की, उसके फाइनल ईयर के फाइनल सेमेस्टर की एग्ज़ाम्स का क्या होने वाला है फ्यूचर में, क्या जुलाई में एग्ज़ाम ली जाएगी या एग्ज़ाम कैंसिल हो जाएगी। पिछले वीडियोस में मैंने आपको बताया था कि उदय सामंत जी जितने बार भी लाइव स्ट्रीम कर रहे हैं उनके अंदर से सिर्फ एक ही हिंट मिल रहा है उनकी बातों से कि जो वो एग्ज़ाम लेना नहीं चाहते, वो जुलाई में जो एग्ज़ाम से नहीं रखना चाहते और उसके लिए वो कार्रवाई भी कर रहे हैं। लेकिन अभी पिछले दो तीन दिनों में ऐसी बहुत सारी बातें हुई है जिसकी वजह से ऐसा लग रहा है कि ये जो पूरा मुद्दा है इसको उठा लिया गया और कंट्रोवर्सी में कन्वर्ट कर दिया गया है। तो आओ चलो इसके ऊपर डिस्कशन करते हैं कि कैसी कंट्रोवर्सी हो रही है, क्या प्रॉब्लम हो रहा है। तो सबसे पहले बता दूं कि यूजीसी शुरू से शुरू करते हैं। यूजीसी जो होती है university grant commission all over India के सारी यूनिवर्सिटीज़ को कंट्रोल करती है। उन्होंने अपनी गाइडलाइंस रिलीज की थी कोरोना महामारी को लेकर कि जितने भी स्टेट है वो अपनी यूनिवर्सिटीज़ को जो है उनकी यूनिवर्सिटी में जो माहौल है उसके अकॉर्डिंग डिसीजन ले सकते हैं। उनको प्रमोट करने के लिए फाइनल ईयर फाइनल सेमेस्टर को छोड़ के 50% इंटरनल मार्क्स और 50% प्रीवियस एग्जाम के बेसिस पर ले सकते हैं। सारी बताई बातें बताई थी। और फाइनल ईयर फाइनल सेमेस्टर की जो एग्जाम्स हैं वो भी कोरोना के सिचुएशन के हिसाब से ले सकते हैं। तो उनकी गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए उदय सामंत जी ने कह दिया था कि जो फाइनल ईयर फाइनल सेमेस्टर की एग्जाम जुलाई में ली जाएगी, जो टाइम टेबल यूजीसी की तरफ से आया था उसके अकॉर्डिंग। लेकिन उसके ऊपर क्या हो गया कि फाइनल ईयर फाइनल सेमेस्टर के सारे डिग्री कॉलेज के स्टूडेंट्स जो है वो नाराज़ हो गए। सोशल मीडिया पर बहुत ही प्रतिक्रिया मिलने लगी, रिएक्शंस मिलने लगे निगेटिव कमेंट्स के जरिए। ये सारी बातें जब उदय सामंत जी उच्च शिक्षण मंत्री उन तक पहुंची तो वो भी थोड़ा सा निराश हुए। तो उन्हें लगा कि बच्चों का भविष्य और बच्चों की सिक्योरिटी के लिए कुछ डिसीजन लेना चाहिए। इसके बाद क्या हुआ कि आदित्य ठाकरे जी जो हैं शिवसेना के, उन्होंने क्या किया कि यूजीसी को लेटर लिखा, उदय सामंत जी को कहा कि जो फाइनल ईयर फाइनल सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं उनकी एग्जाम्स को लेकर सोचा जाए। और ऐसी बहुत सारी बातें उसके बातें हुई। एनसीपी राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी भी इसके सपोर्ट में आई कि एग्जाम्स को कैंसिल कर दी जाए फाइनल ईयर फाइनल सेमेस्टर। तो जब ये लोग सपोर्ट में आए तो फिर उदय सामंत जी ने क्या किया कि यूजीसी को लेटर लिखा। यूजीसी को लेटर लिखा क्योंकि यूजीसी ही गाइडलाइंस प्रोवाइड करती है यूनिवर्सिटीज़ को, तो बिना उनके परमिशन के कुछ करना मतलब गलत हो सकता है। तो यूजीसी ने लेटर लिखा, यूजीसी को उदय सामंत जी ने लेटर लिखा कि जो एग्ज़ाम से फाइनल ईयर फाइनल सेमेस्टर वो लेना जो है थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, उसके लिए गाइडलाइन कीजिए कि अगर वो एग्ज़ाम कैंसिल करके कुछ अलग तरीके से मार्क्स दिए जा सकते हैं क्या स्टूडेंट को, तो किस तरह से दिए जा सकते हैं। ऐसा जो हमारे उच्च शिक्षण मंत्री उन्होंने यूजीसी से रिक्वेस्ट की और लेटर दिया और जल्दी से जल्दी इस पर निर्णय लेने की रिक्वेस्ट की। ये होने के बाद क्या हो गया कि महाराष्ट्र में जो और भी कुछ लोग हैं, जैसे पूर्व शिक्षा मंत्री हो गए या अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद जो विद्यार्थियों के लिए काम करने वाली एक संगठन है, ये, ये आगे चलकर आए और इन्होंने इन इस निर्णय के विरोध में जो उदय सामंत जी करने जा रहे थे, इन्होंने लेटर लिखा था, लाइव आकर न्यूज़ चैनल्स पर भी इन्होंने बताया कि मैं कोशिश कर रहा हूँ आप लोग की एग्ज़ाम कैंसिल कर दी जाए। तो उसके बाद कुछ जो संस्थाएं हैं या कुछ मंत्री हैं उन्होंने किया कि फाइनल ईयर फाइनल सेमेस्टर के बच्चों की अगर एग्ज़ाम नहीं ली जाएगी तो उन्हें आगे बहुत प्रॉब्लम हो सकता है, उनके मार्क्स किस बेसिस पर दिए जाएंगे और आगे चल के उनके एग्ज़ाम नौकरी पर जो है असर पड़ सकता है। इसीलिए फाइनल ईयर फाइनल सेमेस्टर की एग्ज़ाम्स होना बहुत ज़रूरी है। ऐसा चलकर बहुत से लोग आगे आकर अब कह रहे हैं। इतना ही नहीं, गवर्नर तक, जो महाराष्ट्र के राज्यपाल है कोश्यारी जी भगत सिंह, वहाँ तक बात पहुँच गई है। उन्होंने उद्धव ठाकरे जी तक ये बात पहुँचाई है कि इस मामले में आप इंटरफियर कीजिए कि ये सब क्या चल रहा है, इसको ठीक कीजिए। तो अब ये जो पूरा मामला था जो सिर्फ उदय सामंत जी डिसीजन ले सकते थे, सब उनकी ही चर्चा हो रही थी, लेकिन इस मामले में अब बहुत से लोग बीच में आ गए, इंटरफियर कर रहे हैं। अब राज्यपाल और उद्धव ठाकरे इनको भी मिलकर इंटरफियर करना है और ये डिसीजन देखते हैं अब कैसे होगा। पहले ये ऐसा हो रहा हो रहा था कि Uday Samant ji one side decision ले सकते हैं एग्जाम को कैंसिल करने का, लेकिन अब ऐसा हो रहा है कि उनको विरोध कर रहे हैं बहुत से लोग, तो अगर वो कैंसिल करने का डिसीजन लेते भी हैं तो उनके ऊपर आपत्ति आ सकती है, संकट आ सकता है, बहुत से लोग उनके विरोधक सामने खड़े हो जाएंगे। तो बहुत ही सोच समझकर उनको डिसीजन लेना पड़ेगा। उन्होंने ये भी कहा कि यूजीसी की तरफ से अगर रिप्लाई नहीं आता दो से तीन दिनों में तो ये जो है महाराष्ट्र के मंत्रिमंडल जो है उस पर बात रखकर मीटिंग्स लेकर सारे वाइस चांसलर की खुद भी कुछ डिसीजन ले सकते हैं राज्यपाल और मुख्यमंत्री के सपोर्ट से। तो देखते हैं डिसीजन क्या आता है। जैसे ही कोई डिसीजन आएगा मैं आपको तुरंत इस चैनल पर अपडेट दूंगा। इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको इस तरह के अपडेट मिलते रहे। ठीक है, मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नई जानकारी के साथ।